Welcome to zero Se Genius Tak। आज की इस वीडियो में हम लोग जीके के 20 सवालों को देखेंगे और उसके छोटे-छोटे पॉइंट्स को भी साथ में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज के एग्जाम में उस पॉइंट को टारगेट करते हुए ही आपके एग्जाम में सवाल पूछे जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है, अस्तित्व में रहने वाला विश्व का सबसे प्राचीनतम धर्म कौन सा है? दोस्तों इसका आंसर जानने से पहले पॉइंट को देखते हैं। सनातन धर्म, जिसे हम हिंदू धर्म भी कहते हैं, और ये दुनिया का सबसे पुराना धर्म है। आपको पता है दुनिया के लगभग चौरानवे प्रतिशत हिंदू धर्म भारत में निवास करते हैं। ये धर्म लगभग चौबीस हजार वर्ष पुराना माना जाता है। अगला सवाल है, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल में पहुंचने वाली पहली टीम बनी है? ये सिंपल सवाल है। तो चलिए इसके पॉइंट को देखते हैं। Team India one day world cup 2023 के सेमीफाइनल में पहुंचने वाली पहली टीम बनी है। इसने श्रीलंका को हराकर लगातार सातवीं बार जीत दर्ज कर सेमीफाइनल में क्वालिफाई करा है। आगे सवाल है, विश्व का पहला कागजी मुद्रा जारी करने वाले देश का नाम बताइए। ये सवाल बहुत ही अच्छे हैं क्योंकि कागजी मुद्रा के पीछे पूरे दुनिया पागल है। तो चलिए इस पॉइंट को देखते हैं। दुनिया में सबसे पहले कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश चाइना है। चाइना ने नौवीं सदी में कागजी मुद्रा जारी किया था। आगे सवाल है, किस भारतीय मूल की लेखिका को 2023 का ब्रिटिश अकेडमी पुस्तक पुरस्कार दिया गया है? दोस्तों इस सवाल को नोट कर लीजिएगा, हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके एग्जाम में छपेगा। तो चलिए देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट को। भारतीय मूल की लेखिका नंदिनी दास को 2023 का ब्रिटिश एकेडमी पुस्तक पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार उनके पहली पुस्तक courting India England Mughal India and the origins of empire के लिए दिया गया है। इस पुरस्कार के साथ उन्हें पच्चीस हजार पाउंड यानी कि लगभग 26 लाख रुपए इनाम में दिया गया है। आगे सवाल है, विश्व शाकाहारी दिवस हर साल कब मनाया जाता है? दोस्तों इसका आंसर सिंपल सा है, विश्व शाकाहारी दिवस प्रति वर्ष 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। दोस्तों अगला सवाल है, विश्व के उस पहले नगर का नाम बताइए जिस पर परमाणु बम गिरा था। दोस्तों चलिए थोड़ा सा पॉइंट को देखते हैं। दुनिया का पहला परमाणु बम जापान के हिरोशिमा शहर पर गिराया गया था। यह बम 6 अगस्त 1945 को गिराया गया। इस बम का नाम लिटिल बॉय था। यह एक यूरेनियम से बना बम था।
इस बम के गिरने से हिरोशिमा शहर की तस्वीर बदल गई थी। इस बम के लगभग 4000 डिग्री सेल्सियस तापमान के प्रभाव था। अगला सवाल है, वे कौन सा देश है जिसने विश्व की पहली पुस्तक छापी? तो चलिए इसके पॉइंट को देखते हैं, क्योंकि पुस्तक तो हम लोग बचपन से अभी तक पढ़ते आए हैं। चलिए इस इतिहास को जानते हैं। दुनिया की पहली प्रिंटेड किताब चीन में छपी थी। इसे डायमंड सूत्र के नाम से जानते हैं। यह किताब आठ सौ अड़सठ ईस्वी में छपी थी। इस किताब में भगवान बुद्ध और उनके शिष्यों के बीच हुए संवाद की व्याख्या की गई है। आगे सवाल है, वैश्विक स्तर पर पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? चलिए इसके पॉइंट को देखते हैं, काहे कि इसका पॉइंट बहुत ही इंटरेस्टिंग है। वैश्विक स्तर पर पहली महिला प्रधानमंत्री श्रीलंका के सिरिमावो भंडारनायके थी। वह 21 जुलाई 1960 को प्रधानमंत्री बनी थी। वह श्रीलंका की फ्रीडम पार्टी की नेता थी। यहाँ पे बात अब भारत का कर लेते हैं। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी। वह पहली बार 1966 में देश की प्रधानमंत्री बनी और आपको पता होगा दुर्भाग्य से उन्नीस सौ चौरासी में उनकी हत्या कर दी गई। आगे सवाल है, विश्व के उस देश का नाम बताइए जो अंतरिक्ष में कृत्रिम उपग्रह भेजने वाला पहला देश बना। इसका पॉइंट बहुत इंटरेस्टिंग है। अंतरिक्ष में कृत्रिम उपग्रह भेजने वाला पहला देश रूस था। इसने 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक 1 अंतरिक्ष में भेजा था। यह उपग्रह उनतीस हजार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से 96.2 मिनट में पृथ्वी की परिक्रमा पूरे करने की क्षमता रखता था। आगे सवाल है, विश्व के उस व्यक्ति का नाम बताइए जो अंतरिक्ष में पहली बार गया। आइए इसके पॉइंट को देखते हैं। अंतरिक्ष में जाने वाले पहले इंसान यूरी गॉगरिन थे। वे 12 अप्रैल 1961 को अंतरिक्ष में गए थे। यूरी गॉगरिन एक के सोवियत वायुसेना के पायलट थे। ठीक है जी। अगला सवाल है जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा है, विश्व के उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने सबसे पहले वायुयान से उड़ान भरा था। तो चलिए इसके पॉइंट को देखते हैं। दुनिया में सबसे पहले हवाई जहाज से उड़ान भरने वाले व्यक्ति राइट बंधु थे। ऑरविल और विल्बर नामक दो अमेरिकी भाई थे जिन्हें हवाई जहाज का आविष्कारक माना जाता है। यहाँ पे आपको जानना चाहिए कि 17 दिसंबर 1903 को राइट बंधुओं ने उत्तरी कैरोलिना में राइट फ्लायर नामक विमान से सफल उड़ान भरी थी। यह विमान 120 फुट की ऊंचाई पर 12 सेकंड तक उड़ा था। उस समय के लिए बहुत बड़ी बात थी। विश्व के सबसे बड़े द्वीप समूह का नाम बताइए। दोस्तों इसके पॉइंट को देखते हैं। क्षेत्रफल के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह मलय द्वीप समूह है। इसे मलय वर्ल्ड इंडो ऑस्ट्रेलियाई द्वीप समूह, ईस्ट इंडीज, नुसंतारा और मसालों का द्वीप कहा जाता है। इस द्वीप समूह में लगभग पच्चीस हजार द्वीप है। ध्यान रखने वाली बात है। अगला सवाल है, विश्व के उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने सबसे पहले चंद्रमा पर कदम रखा। तो चलिए इस पॉइंट को देखते हैं। चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति नील आर्मस्ट्रांग थे। उन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चंद्रमा पर कदम रखा था। आर्मस्ट्रांग एक अमेरिकी खगोल यात्री थे। वे एक एरोस्पेस इंजीनियर, नौसेना अधिकारी, परीक्षण पायलट और प्रोफेसर भी थे। खगोल यात्री बनने से पहले वे नौसेना में थे। जिनके पास होता है उनके पास बहुत कुछ होता है। आगे सवाल है, सबसे बड़ा रेल नेटवर्क किस देश के पास है? चलिए पॉइंट को देखते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क अमेरिका का है। इसकी लंबाई लगभग दो लाख संतावन हजार पाँच सौ साठ किलोमीटर है। हालांकि अमेरिका में रेलवे का इस्तेमाल ज्यादातर माल ढुलाई के लिए किया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं थोड़ा सा भारत के बारे में। भारत विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क वाला देश है। आगे सवाल है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? इसका पॉइंट जानना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पॉइंट को देखते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। यह क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप है। दुनिया के सात महाद्वीप है। सबसे बड़ा एशिया, सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया, सेकंड में अफ्रीका, थर्ड पे उत्तरी अमेरिका, फोर्थ पे है दक्षिण अमेरिका, फिफ्थ में है अटलांटिका और सिक्स्थ में है यूरोप, लास्ट में है ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे सवाल है, दुनिया का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है? इसके पॉइंट भी जानना चाहिए आपको। दुनिया का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है, तो इसके पॉइंट को देखते हैं। दुनिया का पहला विश्वविद्यालय तक्षशिला को माना जाता है। यह विश्वविद्यालय प्राचीन भारत के गांधार जनपद की राजधानी तक्षशिला में बना था। तक्षशिला अब पाकिस्तान के पंजाब में है। माना जाता है कि इसकी स्थापना छठी सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के मध्य हुई थी। तक्षशिला विश्वविद्यालय में पूरे विश्व के 10,500 से अधिक छात्र अध्ययन करते थे। आचार्य चाणक्य और पाणिनि ने भी यहाँ शिक्षा प्राप्त की थी। आगे सवाल है, वैश्विक स्तर पर जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? वैश्विक स्तर पर जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? आइए इसके पॉइंट को जानते हैं। दुनिया भर में 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। आगे सवाल है, विश्व का सबसे लंबा पशु कौन सा है? दोस्तों आपको पता है, आपने चिड़ियाघर में जरूर देखा होगा। दुनिया का सबसे लंबा पशु जिराफ है। यह एक स्तनपायी जानवर है और इसकी ऊंचाई लगभग 16 से 20 फुट होती है। यह मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में पाया जाता है और इसका जीवन काल लगभग 30 वर्ष का होता है। विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो चलिए इसका पॉइंट को देखते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है।
शुतुरमुर्ग का वजन डेढ़ क्विंटल तक हो सकता है। इसकी ऊंचाई करीब पौने तीन मीटर तक हो सकती है। शुतुरमुर्ग जमीन पर 70 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है। ध्यान देने वाली बात है। आगे सवाल है, विश्व का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? चलिए इसके पॉइंट को देखते हैं। दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाली पक्षी पेरिग्रीन फॉकन है। इसकी उड़ान की रफ्तार लगभग 240 मील प्रति घंटा तक होती है। यह अमेरिका, यूरोप, एशिया और अफ्रीका में पाया जाता है। इसके शिकार में हवाई जहाजों के बिंदु भी शामिल होती है। बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट था। आगे सवाल है, विश्व की सबसे प्राचीन भाषा का नाम बताइए। आपको तो पता है, चलिए इसके पॉइंट को देखते हैं। दुनिया की सबसे पुरानी भाषा संस्कृत है। इसे देववाणी और सूर भारती भी कहा जाता है। संस्कृत को सभी भाषाओं की जननी भी कहा जाता है। इतिहासकारों के अनुसार यह भाषा 3000 से लेकर 5000 वर्ष पुरानी है। बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट था। तो चलिए आगे सवाल देखते हैं। विश्व में कितनी भाषाएं बोली जाती है? बिल्कुल करंट का हम इसमें पॉइंट ऐड करे हैं। दुनिया में लगभग 6900 से भी ज्यादा भाषाएं बोली जाती है। इसमें से कुछ भाषाएं दूसरे की तुलना में कम बोली जाती है। दुनिया में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा अंग्रेजी है। दूसरे नंबर पर चीन में बोली जाने वाली मैंडरिन भाषा है और तीसरे नंबर पर हिंदी है। इसे लगभग बासठ करोड़ लोग बोलते हैं हिंदी भाषा को। आगे सवाल है, विश्व के उस देश का नाम बताइए जहां शोक दिवस पर राष्ट्रीय झंडा नहीं झुकता। तो चलिए इसके पॉइंट को देखते हैं। सऊदी अरब और इथोपिया ऐसे देश हैं जहां शोक दिवस पर राष्ट्रीय झंडा नहीं झुकता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। विश्व में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? यदि आपको इसका आंसर पता है तो सिंपली आप कमेंट बॉक्स में जाकर के इसका राइट आंसर हमें कमेंट कर दीजिए। और आप हमारे साथ रेगुलर रहिए, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूंगा। और आप बाकी जो कर रहे हैं करते रहिए, मेरा भी वीडियो को देखा करिए। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।